नमस्कार, BKC GURU CLASSES में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे MP board class fourth English lesson number 6, A little bird, एक नन्ही चिड़िया। Once I saw a little bird, एक बार मैंने एक नन्ही चिड़िया देखी। वंस एक बार, आई सा मैंने देखा, A little bird एक नन्ही चिड़िया। कमिंग हॉप हॉप हॉप, फुदक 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 कर आती हुई या आ रही। So I cried out little bird, तो मैं चिल्लाया नन्ही चिड़िया। Will you stop stop stop, क्या तुम रुकोगी रुकोगी रुकोगी। I was going to the window, मैं खिड़की की तरफ गया। To say how do you do, कहने के लिए कि तुम कैसी हो। नन्ही चिड़िया से कहने के लिए कि तुम कैसी हो। But he shook his little tail, पर उसने अपनी नन्ही पूंछ हिला दी। एंड अवे ही फ्लेव, और वो दूर उड़ गई। तो बच्चों इसे एक बार हम दोहराते हैं। Once I saw a little bird coming hop hop hop, so cried out little bird, will you stop stop stop. I was going to the window to say how do you do, but he shook his little tail and away he flew. चलिए आगे बढ़ते हैं, एक्सरसाइज पर आते हैं। लिसन एंड रिपीट, सुनो और दोहराओ। तो क्या है पहला शब्द? हॉप। हॉप मीन्स फुदकना। हॉप मीन्स फुदकना। फिर शब्द है चॉप। चॉप मीन्स काटना। चॉप मीन्स काटना। चॉप की spelling C H O P, chop. फिर है हमारे पास शॉप। शॉप मीन्स दुकान। शॉप किसे बोलते हैं हम? दुकान को बोलते हैं। चलिए अगला शब्द क्या है? अगला शब्द है हमारे पास से। से यानी कहना। से मीन्स है कहना। फिर उसके बाद आता है मे। मे मीन्स शायद।
फिर अगला है रे। रे मीन्स किरण, सन की होती है ना रे, तो रे मीन्स किरण। फिर अगला शब्द है हमारे पास टेल। टेल मीन्स पूंछ, टेल मीन्स पूंछ। फिर अगला शब्द है fail, F A I L, fail. Fail means हारना, फैल मीन्स हारना। फिर अगला शब्द है mail, M A I L, mail. Mail means संदेश या डाक, जिसे हम सेंड करते हैं मेल को। फिर आगे आता है फ्लेव। फ्लेव, तो फ्लो मीन्स क्या हो जाएगा? उड़ना। यहाँ लिख देते हैं उड़ना। फिर blue, B L E W, तो ये ब्लू अलग स्पेलिंग है, ब्लू मीन्स बजाना। और फिर C L U E, clue, clue means सुराग, सुराग। इस तरह से हम इन्हें पढ़ सकते हैं। हॉप, चॉप, सॉप, से, मे, रे, टेल, फैल, मेल, फिर फ्लू, ब्लू, क्लू। आगे बढ़ते हैं, वर्ड पावर में आते हैं। Word power, fill in the blanks using the words given in brackets. Brackets में दिए गए शब्दों का उपयोग करके खाली स्थानों को भरना है। तो क्या-क्या शब्द हैं? क्राइड, शूक, से, स्टॉप, फ्लू। तो चलिए भरते हैं। पहला है the poet. The poet cried out little bird, तो क्या आ जाएगा? क्राइड। अगला शब्द है ऑप्शन बी में देखते हैं, the poet ran to say how do you do. अब अगली लाइन क्या है? The poet asked the little bird, poet ने Little Bird से कहा स्टॉप, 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 तो यहाँ आ जाएगा स्टॉप। अगला है the bird, the bird shook, यहाँ पर क्या हो जाएगा? The bird shook his little tail, अपनी छोटी पूंछ को हिलाया पक्षी ने। फिर आया the little bird flew, F L E W, flew away in the end, आखिरी में वह उड़ गई, फ्लाई से बना है फ्लू। चलिए अब लेते हैं एक्सरसाइज बी।
Match the sounds created by the birds and animals. पक्षियों और पशुओं के द्वारा निकाले गई आवाज़ को मैच करना है। तो सबसे पहले कुक्कू, सबसे पहले है कुक्कू। कुक्कू की आवाज़ कैसी होती है? उसकी आवाज़ होती है सिंग्स। कोयल क्या करता है? गाता है। फिर है डॉग। डॉग की आवाज़ कैसी होती है? डॉग की आवाज़ होती है बार्क्स, भौंकता है। फिर अगला आता है तीसरा नंबर अ केट, म्याऊं, तो ये म्याऊं आ जाएगा। फिर चौथे नंबर पे है अ जैकॉल। जैकॉल की आवाज़ कैसी होती है? हाउस। और फिर पांचवें नंबर में है लॉयन। लॉयन की आवाज़ कैसी होती है? रॉर। और अ मंकी, मंकी क्या करता है? चैटर्स। इस तरह से हमें पशु पक्षियों की आवाज़ों को मिलान करना है। आगे आता है answer this questions. Answer this questions. पहला प्रश्न हमारे पास है, what did the poet see one day? Poet ने एक दिन क्या देखा? डिड लगा हुआ है ना, इसलिए यहाँ पर सी के स्थान पर क्या हो जाएगा? शा हो जाएगा। तो देखिए the poet सा, पोएट ने देखा A little bird, a little L I double T L E bird, B I R D. Poet ने क्या देखा? A little bird. फिर दूसरा है how was the bird coming? चिड़िया कैसे आ रही थी? कैसे आ रही थी चिड़िया? तो ये देखिए सेकंड का आंसर हम क्या लिखेंगे? The bird was coming hop hop hop. तो यहाँ जाएगा हॉप हॉप हॉप। तीसरा प्रश्न है what did the poet ask the little bird? तो कवि ने नन्ही चिड़िया से क्या पूछा? क्या पूछा? The poet asked the little bird to stop stop stop, stop stop stop, रुकने के लिए कहा। फिर अगला प्रश्न है where was the poet going? कवि कहाँ जा रहा था? The poet was going to the, देखिए प्रश्न से ही बन रहा है, the poet was going to the window, तो यहाँ लिख देंगे window, W I N D O W. फिर अगला प्रश्न है what did the poet want to say?
कवि क्या कहना चाहता था? तो देखिए, the poet wanted to say या ही वांटेड टू से, हम लिख सकते हैं the poet wanted to say how do you do, how do you do, यह कहना चाहता था वो। चलिए अब अगली एक्सरसाइज है लेट्स लर्न, आओ सीखें। Study the following examples, they will show you how and when to use. तो देखिए हम इन वाक्यों को पढ़ें और इन्वर्टेड कामा का इस्तेमाल कैसे और कब किया जाता है ये हम जानेंगे। तो चलिए पहला सेंटेंस है इन्वर्टेड कामा लगा हुआ, मदर सेड, माँ ने कहा, I am not feeling well, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। फिर दूसरा सेंटेंस है father said my son writes a letter to me every week. पिता कहता है कि मेरा पुत्र मुझे हर हफ्ते पत्र लिखता है। अब देखिए द ओल्ड मैन सेड, बूढ़ा व्यक्ति कहता है, I always speak the truth, मैं हमेशा सत्य बोलता हूँ। अगला है शी सेड, वह कहती है, I have never told a lie, मैं कभी भी झूठ नहीं, मैंने कभी भी झूठ नहीं बोला। फिर आगे the teacher said Roshan what did Renu say. Teacher कहता है कि रोशन, रेनू क्या कहती है। What did Renu से, रेनू ने क्या कहा। तो इस तरह से हमें इन्वर्टेड कामा का इस्तेमाल करना है। फिर आगे है लेट्स टॉक, आओ बात करें। Frame sentences from the table and talk about with your friends. तो चलिए सेंटेंस बनाते हैं। द पीकॉक, पहला सेंटेंस बनेगा the peacock is a beautiful wild animal. मोर एक बहुत ही सुंदर जंगली जानवर है। अब दूसरा सेंटेंस क्या बनेगा, देखिए the peacock is our national bird, मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है। फिर अगला सेंटेंस क्या बनेगा, अब लेते हैं the peacock beautiful feathers, has beautiful feathers, has का प्रयोग करना है। The peacock has beautiful feathers. तो मोर के पंख बहुत सुंदर होते हैं। और अंतिम सेंटेंस क्या होगा? The peacock has a colourful tail. Peacock की रंगीन पूंछ होती है। इस तरह से इन चार वाक्यों को लिखकर अपने दोस्त से बात करनी है। तो यहाँ पर हम अपनी नोटबुक में इन्हें उतार लेंगे। आगे आता है लेट्स राइट, आओ लिखें। Complete the following lines by reading the poem. Poem को पढ़कर इन नीचे दी गई पंक्तियों को पूर्ण करना है। पहला सेंटेंस है I saw a little bird coming. तो मैंने आते हुए देखा एक छोटी चिड़िया को। कैसे? तो आ जाएगा hop hop hop, hop hop hop. फिर दूसरा सेंटेंस होगा I cried out little bird, I cried out little bird. क्या होगा? Will you stop stop stop, will you stop stop stop. अगला है I was going to the window to say how do you do, how do you do. और फिर अंतिम है the little bird shook its little tail and away he flew. तो लिख देंगे अवे ही फ्लू। और वह छोटा पक्षी अपनी पूंछ हिलाकर उड़ गया। आगे देखिए बी नंबर पर क्या है, write names of any ten birds and write five lines on the parrot. तो हमें दस पक्षियों के नाम लिखना है और तोते के बारे में पांच लाइनें लिखना है। तो चलिए हम दस पक्षियों के नाम पहले लिख लेते हैं। तो शुरू करते हैं, शुरू करते हैं तोते से। पैरट, पीकॉक, पीकॉक लिख देते हैं, P E A C O C K. फिर लिख देते हैं pigeon, P I G E O N. फिर लिख दिया हैन, फिर लिख दिया स्पैरो, फिर ऑउल, फिर लिख दिया कुक्कू, फिर आगे हमिंग बर्ड भी लिख सकते हैं, हमिंग बर्ड। फिर लिख दिया क्रो लिख देंगे, तो ये नौवें नंबर में क्रो लिख दिया। दसवें नंबर में डव लिख देंगे। इस तरह से हमने दस पक्षियों के नाम लिख दिया। इसके बाद हमें पैरट्स के बारे में पांच बातें लिखना है, तो चलिए हम यहाँ लिख देते हैं पैरट्स के बारे में। जैसे हम लिख देंगे पैरट is a bird, तो लिख दिया पैरट is a bird, एक पक्षी है। फिर क्या है, it is green in colour, यह कैसे कलर में है, it is green in colour. चलिए, यह हरे रंग का होता है। It has red beak, कैसी बीक होती है, रेड बीक, तो लिख देंगे it has red beak. फिर क्या लिख देंगे बच्चों, आगे आया it can speak like a man, it can speak like a man. जब हम इन्हें सिखाते हैं तो यह एक इंसान की तरह बोल भी सकता है, है ना। और फिर क्या लिख देंगे, it like to eat green chillies, ज़्यादा खाना पसंद करते हैं। It like to eat green chilli, eat green chillies लिख देते हैं, चिलीज। ठीक, इस तरह से हमने पैरेट के बारे में पांच लाइन लिख दिया। आप और भी कोई दूसरी पांच लाइन लिख सकते हो। ड्रॉ पिक्चर ऑफ, यहाँ पर हमें पैरेट का चित्र बनाना है तो आप बना लीजिएगा एक तोते का चित्र। मैं यहाँ पर इसी तरह से बना दे रहा हूँ, तो आप यहाँ पर तोते का चित्र बना देंगे। फिर क्रो, यहाँ पर हमें एक कौवे का चित्र बना देना है, है ना, कौवे का चित्र बना देंगे आप यहाँ।
फिर यहाँ पर पीकॉक, एक मोर का चित्र बनाना है हमें, तो यहाँ पर आप पीकॉक का चित्र बना देंगे और यहाँ पर पिजन का चित्र बना देंगे, कबूतर का। तो बच्चों, आज का हमारा यह lesson 6 यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।